इस Center table को AutoCAD में मॉडल करने का ईजीएस्ट मेथड आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। अगर आपको 3D modeling की बेसिक टेक्निक्स के बारे में नॉलेज नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है और ऊपर कार्ड पर भी है, आप चेक कर सकते हो। Hello everyone, my name is Shaili Rajput, welcome to DesignGoRhythm. Let's begin today's video. इस टेबल का जो बेस है वो कई पार्ट्स को जोड़ के बना हुआ है, तो सबसे पहले हम इसी को बनाते हैं, फिर हम टेबल के टॉप को तैयार करेंगे। तो रेक्टेंगल टूल पिक करो और राइट क्लिक करके फिलेट का ऑप्शन चूज़ करो, वैल्यू दे दो वन इंच। अब रेक्टेंगल बनाने के लिए फर्स्ट कॉर्नर क्लिक करो और राइट क्लिक करके डायमेंशंस के ऑप्शंस पर क्लिक करो। लेंथ में वन फीट टाइप करो, एंटर करो और विड्थ में भी वन फीट टाइप करो और एंटर करो। इस रेक्टेंगल को चार बार दो दो इंच पर ऑफसेट करो। व्यू को साउथ ईस्ट आइसोमेट्रिक पर सेट करो। इनर रेक्टेंगल को वन इंच ऊपर कॉपी करो, ऑर्थो ऑन होना चाहिए ऐसा करते समय, ताकि जेड एक्सिस में ही ये कॉपी प्लेस हो। यूसीएस को हमें चेंज करना पड़ेगा ताकि एक्स वाई को हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से पोजीशन कर सकें। ऊपर कोऑर्डिनेट्स वाले पैनल में राइट को चूज़ करो। अब एक्स वाई एक्सिस सही डायरेक्शन में पोजीशन हो गई है। अब रेक्टेंगल लो, फर्स्ट कॉर्नर क्लिक करो, राइट क्लिक करो, डायमेंशन का ऑप्शन लो, लेंथ और विड्थ में वन वन इंच एंटर करो, स्क्रीन पर लेफ्ट क्लिक करके कमांड को एग्जीक्यूट करो। अब इसकी कुछ कॉपीज़ बना लो, यानी कि लगभग ग्यारह बारह आगे काम आने वाली हैं ये। स्वीप कमांड लो, एक रेक्टेंगल पर क्लिक करो और फिर पाथ के लिए अंदर वाले रेक्टेंगल पर क्लिक करो। कंसेप्चुअल व्यू स्टाइल में देखो, ऐसे ही एक और छोटे रेक्टेंगल को ऊपर वाले रेक्टेंगल को जो कि हमने कॉपी किया था अभी अभी उस पर स्वीप कर दो। ऊपर वाले सॉलिड पीस को थ्री डी रोटेट कमांड से 45 डिग्री पे रोटेट करो। अब यहाँ तक के स्टेप्स रिपीट करो। पहले रेक्टेंगल को दो इंच ऊपर मूव करो, ऑर्थो मोड ऑन होना चाहिए। अब इस रेक्टेंगल को वन इंच ऊपर कॉपी करो, स्वीप कमांड यूज़ करके इस रेक्टेंगल को सॉलिड में कन्वर्ट करो। ऊपर वाले रेक्टेंगल को 45 डिग्री पे थ्री डी रोटेट करो। अब रेक्टेंगल को चार इंच मूव करो, वन इंच ऊपर कॉपी करो, छोटे रेक्टेंगल को स्वीप करो, इन्हें सॉलिड्स में कन्वर्ट करो। 45 डिग्री पर ऊपर वाले को थ्री डी रोटेट करो। अगले रेक्टेंगल को सिक्स इंच ऊपर मूव करो, वन इंच ऊपर कॉपी करो, फिर दोनों को सॉलिड में कन्वर्ट करो और ऊपर वाले को 45 डिग्री पर थ्री डी रोटेट करो। सबसे लास्ट वाले को एट इंचेस ऊपर मूव करो, वन इंच ऊपर कॉपी करो और एक कॉपी थोड़ा ज़्यादा हाइट पर प्लेस कर दो जो हमारे टेबल टॉप को बनाने के काम में आने वाली है। अब ऊपर वाले को 45 डिग्री पर रोटेट भी कर दो। सबसे ऊपर वाले को 0.5 इंचेस एक्सट्रूड करो, इसे भी 45 डिग्री पर थ्री डी रोटेट कर दो।
व्यू को फ्रंट पर सेट करो और इस टॉप को ठीक से बेस पर सेट करो। बस अब विजुलाइज के टैब में जाकर मटेरियल ब्राउज़र में जाओ और रियलिस्टिक विजुअल स्टाइल कर दो ताकि मटेरियल अप्लाई करने पर शो हो। टॉप पर हम ग्लास मटेरियल अप्लाई कर देते हैं, इसको ड्रैग करके ड्रॉप करो। बेस पर वुड का मटेरियल अप्लाई कर देते हैं, इसको भी ड्रैग करके ड्रॉप करो। तो बताओ इजी था ना आज का tutorial? अगर अच्छा लगा तो लाइक का बटन प्रेस कर सकते हो और ऐसे बहुत सारे ट्यूटोरियल्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और ऐसा कोई भी फर्नीचर आप 3D मॉडल करना सीखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। तो आज के लिए इतना ही। Keep watching DesignGoRhythm. Bye bye.